करवा रहे हैं, वाटर जॉर्बिंग करवा रहे हैं। उसके बाद, उसी के बाद इनिशिएटिव एक लिया गया कि Shikara राइड्स यहाँ पे हो रही हैं, ऑलमोस्ट टेन Shikara यहाँ पे लेक पे चल रहे हैं। लोगों को यहाँ पे अब ऑप्शंस हैं। देखिए, भद्रवाह में अगर पैराग्लाइडिंग हो जाएगी, अगर डोडा में हमारी रिवर राफ्टिंग हो जाएगी, तो एक नया एरिया डेवलप होगा, लोगों को देखने को मिलेगा कि हाँ जम्मू में क्या चीज़ें हैं। और
में आप सबका स्वागत है। हम सनासर में हैं और आप सब लोग जानते होंगे कि सनासर में एक इनिशिएटिव लिया गया था। उस इनिशिएटिव का मेन जो मकसद था वो ये था कि एडवेंचर स्पोर्ट्स को जो है एक तो उसकी सेंसिटाइजेशन करना, एक उसकी अवेयरनेस करना और ख़ास तौर पे एडवेंचर स्पोर्ट्स को यंग जनरेशन में जो है वो इंट्रोड्यूस करना और ख़ास तौर पे जिस तरीके से बच्चे अभी ड्रग्स में और अलग अलग गलत एक्टिविटीज़ में जो हैं मुलव्विस हैं, उनको वहाँ से निकाल के इस स्पोर्ट्स में लाना और ख़ास तौर पे ये एक एम्प्लॉयमेंट का सोर्स भी बन सकता है Jammu Kashmir का। हम आज मिलने आए हैं शेरपा एडवेंचर्स जो एक इनिशिएटिव लिया गया है सनासर में, उनके मालिक से मिलने आए हैं। दलिंदर जी, सबसे पहले आप मुझे बताएं कि पूरे Jammu Kashmir में सनासर को चूज़ करना और उसके बाद यहाँ पे इतनी इन्वेस्टमेंट करना, ये सोच विचार कब आपके दिमाग में आया?
सर, ये मैं 2015 में मैंने एक प्लान किया, जो कि 2016 में मैंने इसको इनिशिएट किया और डिपार्टमेंट को मैंने अपना एक प्रपोजल दिया और मैं लकी रहा कि डिपार्टमेंट में मेरे को उस सेंस में मेरे को बहुत सपोर्ट किया और मेरे को उसकी परमिशन मिली। और ये मेरा इनिशिएटिव था कि भाई मैं एक सनासर या पत्नीटॉप में एक स्टार्टअप स्टार्ट करूं एडवेंचर स्पोर्ट्स का, जो कि इस मेरा चूज़ करने का रीज़न ये था कि इस एरिया में कोई एडवेंचर स्पोर्ट्स नहीं था, कैंपिंग नहीं करते थे कोई प्रॉपर तरीके से, तो मैंने इस सनासर को चूज़ किया। और रिस्क इसमें यह था कि बहुत से लोग यहाँ सनासर आते नहीं थे, तो मैंने बोला कि चलो एक न्यू एरिया है जिसको हम, मैं तो नहीं चाहता, मेरा एक इनिशिएटिव डेवलप नहीं कर सकता, मगर मेरा ये था कि मैं उस एरिया में जाऊंगा तो डेफिनेटली लोग यहाँ पे आएंगे। तो मैंने एक छोटा सा इनिशिएटिव लिया और मुझे लगता है कि वो मेरा एक इनिशिएटिव एक सक्सेसफुल इनिशिएटिव था, क्योंकि जो लोग आज एक सनासर आते हैं उनको आज दो चार चीज़ें यहाँ करने को मिलती हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारा एक हमने सेटअप लगाया, एडवेंचर हाई रोप कोर्सेस है, आर्टिफिशियल क्लाइंबिंग वॉल है, जिप लाइन है जो J&K की हमारी सबसे लॉन्गेस्ट जिप लाइन है आज की डेट में, जो ऑपरेशनल है, जो सनासर लेक के ऊपर से 350 मीटर है। लोगों को यहाँ थोड़े ऑप्शंस हैं और उसके अलावा कुछ और वेंडर्स हैं, थर्ड थर्ड पार्टी वेंडर्स हैं जो ए, क्या बोलते हैं, जॉर्बिंग हम करवा लोग करवा रहे हैं, वाटर जॉर्बिंग करवा रहे हैं। उसके बाद, उसी के बाद इनिशिएटिव एक लिया गया कि Shikara राइड्स यहाँ पे हो रही हैं, ऑलमोस्ट टेन Shikara यहाँ पे लेक पे चल रहे हैं। लोगों को यहाँ पे अब ऑप्शंस हैं। मुझे लगता है कि ऐसे बहुत से एरियाज़ हैं जहाँ पे हम लोग इनिशिएटिव लेके गवर्नमेंट अगर हम आ, हमारे जैसे जो न्यू कमर्स हैं उनको सपोर्ट करें तो डेफिनेटली हमारे जम्मू में बहुत से एरिया यहाँ पे डेवलप हो सकते हैं।
लेकिन तब भी अगर सोचा जाए ख़ास तौर पे, क्योंकि ये इलाके जो हैं लोग सिर्फ पेड़ों के नीचे ठंडी हवा लेने के लिए आते हैं, तो ये कैंपिंग का सिस्टम जो है उत्तराखंड में बहुत मशहूर है।
जी जी।
तो Jammu Kashmir में जब आप आए तो Sanasar को चूज़ करने के बाद जम्मू का रिस्पॉन्स क्या, Jammu Kashmir का क्या रिस्पॉन्स रहा? क्या लोग यहाँ आए? अगर आए तो कितना आपका जो है वो बेनिफिट अभी तक हुआ है?
देखिए मोस्टली जो जम्मू के जो टूरिस्ट हैं, यहाँ पे अगर पत्नीटॉप में हंड्रेड टूरिस्ट आते हैं तो सिर्फ टेन परसेंट टूरिस्ट Sanasar पे आता था और नाइन्टी परसेंट लोग नत्था टॉप से होकर वापस चले जाते थे, क्योंकि उनके पास यहाँ पे ऑप्शंस ऑप्शंस नहीं थे उन दिनों में। तो हमने एक इनिशिएटिव लिया, तो अब मोस्टली ये हो गया कि यहाँ पे हमारे पास टूरिस्ट आता है। एक छोटा सा इनिशिएटिव है, हम लोग रहने के लिए हमने एकोमोडेशन प्रोवाइड किया हुआ है। एक जो स्विस कॉटेज लग्जरी टेंट है जिसमें हमारे ट्वेल्व बाई ट्वेल्व का रूम है, उसके साथ अटैच टॉयलेट है। एक हमने हाइजीन प्रोवाइड किया हुआ है और एक कैंपिंग के साथ एडवेंचर के साथ हमने एक छोटा सा कंफर्ट उनको दिया है, क्योंकि मोस्टली हम लोग चाहते तो हैं एडवेंचर करना, मगर उसके साथ हम लोग कंफर्ट भी लेना चाहते हैं। जो टोटली एडवेंचरस लोग हैं उनके लिए हमारे जैसे अल्पाइन टेंट्स हैं, डोम टेंट्स हम लोग लगाते हैं और स्विस कॉटेज हम लोग लगाते हैं जो कंफर्ट और एडवेंचर को लेना चाहते हैं। जी जी बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ें जो हैं ये कहाँ से आपने सीखी? और ख़ास तौर पे क्योंकि ये सब टेक्निकली अगर देखा जाए तो ये वही इंसान कर सकता है जो टेक्निकली जो है इसका नोन हो, ठीक है?
जी जी बिल्कुल।
कोई आम बंदा जो है ये चीज़ें कभी भी ना इनिशिएट कर सकता है। तो ये चीज़ें आपने कहाँ से सीखी हैं?
बेसिकली सर मेरा थोड़ा सा बैकग्राउंड है कि मैं एनसीसी मैंने रिप्रेजेंट किया नाइन्टी टू में आर डी परेड में, और स्पोर्ट्स में रिप्रेजेंट करता हूँ, दो तीन स्पोर्ट्स में खेल चुका हूँ। और मेरा ट्रैवलिंग मेरा एक पैशन है जो कि मेरे को लगता है कि इस एडवेंचर को स्टार्ट करने के लिए उसने मेरे को हेल्प आउट किया है। हाँ जी।
तो इतना ये जो ये ये जो मिसाल के तौर पे अलग अलग खेल हैं या अलग अलग टर्मिनोलॉजी तो मुझे उतनी पता नहीं है, बट स्टिल है जुमारिंग वगैरह जो ये चीज़ें होती हैं इसमें सारी चीज़ें, उस चीज़ को तो सीखने के लिए तो कहीं आप गए होंगे ना?
जी जी नहीं, बेसिकली इसमें सर हमें हेल्प आउट किया है जो हमारे ट्रेंड इंस्ट्रक्टर हैं, जो जिम से हम लोगों ने उनको ट्रेनिंग दी है, वो हमारे पास एम्प्लॉयड हैं, जो हम जो एडवेंचर एक्टिविटी वही करवाते हैं। और जो सेटअप की बात है, हमने जो दिल्ली की एक दो तीन फर्म के साथ हम लोगों ने उनके साथ टाई अप किया था और हमने एक फर्म को फाइनलाइज करके ये सारा सेटअप यहाँ पे इंस्टॉल किया। जी।
तो जो लड़के आपने ख़ास तौर पे, क्योंकि 2015 में आपने जो है इनिशिएटिव लिया, 16 में स्टार्ट हुआ, अच्छा बनाना शुरू कर दिया, तो समझे आप सतारह से आपकी जर्नी चल रही, सतारह अठारह आपका चला, उन्नीस में कोरोना वायरस का जो है वो फिफ्थ फिफ्थ अगस्त हुआ, उसके बाद जो है कोरोना वायरस की लहर चल पड़ी।
दो हज़ार सोलह में हमने बनाना शुरू कर दिया था, सारा ऑपरेशनल है।
तो उस उस दौर में ख़ास तौर पे जो है 2020 से लेके 2021 का भी दौर निकला, तो इसमें कितनी दुश्वारियाँ आपको अभी तक यहाँ आई है इसको स्टैंड रखने के लिए?
हम तो ये चाहते हैं कि जो हमारी इंडस्ट्री है, टूरिज़्म इंडस्ट्री है, उसको सबसे ज़्यादा सेटबैक हुआ है, क्योंकि जो सबसे पहले इंडस्ट्री हिट हुई है वो हमारी टूरिज़्म इंडस्ट्री हुई है, क्योंकि जैसे कोरोना आया लोगों ने आगे पीछे जाना बंद कर दिया, और जब ये ऑपरेशनल हुई है और सबसे लेट ऑपरेशनल हुई है और उसके बाद भी वो रिस्ट्रिक्टेड पैरामीटर्स के साथ ये स्टार्ट हुई है। और जो कि हम, और आप ये मान मानिए कि सर हमारा ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट बिजनेस हमारा लॉस हुआ है। उसके साथ सपोर्ट हमको अपनी है और किसी की हमें आज तक सपोर्ट मिली नहीं है। पूरी इंडस्ट्री को मेरे को नहीं लगता कि किसी की सपोर्ट हुई होगी। और सबसे ज़्यादा हिट इसी इंडस्ट्री को हुआ।
अभी तक गवर्नमेंट ने कोई आपके लिए कोई पैकेज, बिकॉज जो आपके पास इंस्ट्रक्टर्स हैं, जो आपके पास यहाँ पे खाना बनाने वाले हैं, उन सबको तो सैलरी देनी है आपने, तो उसमें कहीं कोई गवर्नमेंट ने अभी तक आपको मदद पहुंचाई या कुछ सोच रहे हैं आपके बारे में?
जी जी बिल्कुल। सर सुनने में तो आ रहा है, मगर अभी तक ऑन पेपर्स या हम हम तक कोई अभी तक बात पहुंची नहीं है कि गवर्नमेंट कुछ सपोर्ट कर रही है हमारे लिए।
आप गवर्नमेंट को ख़ास तौर पे, क्योंकि वो हर बार जो है वो गवर्नर साहब भी ये कहते हैं कि भाई हम जो है हम टूरिज़्म को बूस्ट करना चाहते हैं, ख़ास तौर पे जम्मू प्रांत में, तो आपको नहीं लगता है कि जम्मू प्रांत में सबसे ज़्यादा अगर कहीं टूरिज़्म पोटेंशियल है वो एडवेंचर टूरिज़्म का है?
बिल्कुल बिल्कुल। हमारे देखो जी बहुत से एरिया हैं हमारे, बसोली है, जैसे डोडा है, भद्रवा है, पैराग्लाइडिंग का हमारा बहुत बड़ा स्कोप है भद्रवा में, तो हम लोग वहाँ पे ट्रायल्स हम लोग कर रहे हैं, मगर अभी तक हमने ऑपरेशनल अभी तक नहीं किया है।
नहीं,
वो होना चाहिए। देखिए भद्रवा में अगर पैराग्लाइडिंग हो जाएगी, अगर डोडा में हमारी रिवर राफ्टिंग हो जाएगी, तो एक नया एरिया डेवलप होगा, लोगों को देखने को मिलेगा कि हाँ जम्मू में क्या चीज़ें हैं। और और अगर हम लोग आज एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया में काम कर रहे हैं, जैसे लोग पत्नीटॉप आते हैं, लोग बोलते हैं यार पत्नीटॉप चलो एक बार ही गया हूँ, दो बार ही गया हूँ, पूछते हैं कि हाँ भी कोई और ऑप्शंस हैं, तो हमारे पास उनको बताने के लिए कोई और ऑप्शंस नहीं है।
तो कोई ऑप्शन नहीं।
ठीक है, एक सनासर है, गवर्नमेंट की तरफ से एक लेक डेवलप हुई है और कुछ इनिशिएटिव प्राइवेट प्लेयर ने यहाँ पे लिया है। एक सनासर बोलते हैं कि आज कुछ लोग बोल रहे हैं सनासर के बारे में। ऐसे ही अगर हम लोग भद्रवा में जैसे हमारे पैराग्लाइडिंग है, अगर उसको एक्टिव कर देते हैं तो आज की डेट में आप, मैं आपको एक चीज़ बताऊं, अगर हमारे पास टूरिस्ट आता है, अगर सपोज करें 500 टूरिस्ट आता है, उसमें से 450 टूरिस्ट यही पूछता है जी आपकी पैराग्लाइडिंग कहाँ हो रही है जी, मगर हम लोग ये बोलते हैं जी पैराग्लाइडिंग नहीं हो रही है।
हम्म, कहाँ? बिल्कुल।
बोलते हैं जी आपके जो पोर्टल्स हैं, जो गवर्नमेंट पोर्टल्स हैं, उन सब में पैराग्लाइडिंग बताई जा रही है।
दलविंदर, अच्छा अच्छा,
मैंने बोला सर अभी तक नहीं हुई, अभी तक नहीं।
अभी तक नहीं। तो दलविंदर जी, दूसरी एक चीज़ देखी गई, जैसे आपका भी ये एरिया है या आपने अभी खुद इसको देख रहे हैं, आपके यहाँ पे कहीं पे मुझे गंद नहीं दिख रही है, प्रॉपर साफ़ सफाई है, लेकिन जितना भी आपके इलाके के बाहर का इलाका है जहाँ लोग बैठते हैं, ठीक है, वहाँ पे मैंने क्या देखा कि हर जंगल में जो है गंद है मची हुई है और कोई भी जो है सिंसियर नहीं इन चीज़ों में। मैंने देखा कि आपके आपने डस्टबिन भी यहाँ लगाए, तो आपको नहीं लगता कि प्राइवेट प्लेयर्स का लाना ख़ास तौर पे इन जगहों पे बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो हर एक चीज़ का ख्याल रख सकते हैं?
बिल्कुल सर, देखिए अगर हम हम पे रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली जाएगी डेफिनेटली हम उसको परफॉर्म करेंगे। अगर हम पे रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली नहीं जाएगी तो हम लोग कैसे परफॉर्म करेंगे? जैसे लोग आएंगे यहाँ पे, अगर उनको हम लोग कुछ फैसिलिटीज़, बेसिक फैसिलिटीज़ देंगे तो उसको यूज़ करेंगे। हो सकता है सौ लोगों में से पचास लोग नहीं यूज़ करें, मगर पचास लोग तो उसको यूज़ करेंगे। उससे ये होगा कि जब एक मैं सपोज़ करो आपको देख रहा हूँ कि आप डस्टबिन यूज़ कर रहे हैं, तो मैं हो सकता है मेरा माइंड हो कि नहीं यार मेरे को भी यूज़ करना चाहिए। अगर मैं आप ही नहीं करेंगे तो मैं आपको नहीं देखूंगा तो मैं भी नहीं यूज़ करूँगा। कुछ बेसिक फैसिलिटीज़ होनी चाहिए कि कस्टमर यहाँ पे उसको यूज़ करे। बिल्कुल।
तो आपको अगर आने वाले वक्त में गवर्नमेंट जो है ये एक किस्म की रिस्पॉन्सिबिलिटी देती है कि भाई आप डिज़ाइन करें, कोई पॉलिसी डिज़ाइन करें कि हम कैसे टूरिज़्म को रिवाइव, क्योंकि देखिए अब रामबन डिस्ट्रिक्ट है, अब उसके इलाके में ही ये सनासर पड़ रहा है, रामबन में दग्गन टॉप भी है, उसके अलावा अलनबास आप जाएंगे, ब्यूटीफुल मिडोज़ हैं, आप इस साइड जाएंगे वो ब्यूटीफुल मेडोज़ हैं। इन सब के ऊपर क्या करना चाहेंगे आप? तो गवर्नमेंट से आप क्या आग्रह करेंगे?
देखिए, बेसिकली जो जिन लोकेशंस की आपने बात की है, वो हमारे बहुत खूबसूरत लोकेशंस हैं। वहाँ पे अगर हम लोग ट्रैक एक अगर ऑर्गेनाइज करें, देखिए कुछ ऐसे ट्रैक्स हैं जो एक्सपेंसिव ट्रैक्स हैं, कुछ ऐसे ट्रैक्स होने चाहिए जो स्पॉन्सर ट्रैक्स होने चाहिए। अगर इन इलाकों को हम लोगों ने एक्सप्लोर करना है तो हम लोगों को कुछ गवर्नमेंट की तरफ से स्पॉन्सर्स ट्रैक्स होने चाहिए, स्कूल्स के लोग जाने चाहिए, कॉलेज के बच्चे जाने चाहिए, कुछ कॉर्पोरेट्स को लेके जाना चाहिए, दिखाना चाहिए कि हाँ उसमें हो सकता है फिफ्टी फिफ्टी शेयरिंग हो, हो सकता है फुल पेमेंट वो देने के लिए तैयार हो और कुछ गवर्नमेंट उसमें सपोर्ट करे, मेरे को लगता है डेफिनेटली वो एरिया डेवलप होंगे सर।
तो आपको लगता है कि एम्प्लॉयमेंट का जो मेजर सोर्स, मेजर चंक है वो एडवेंचर टूरिज्म में है?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए सर, जैसे मैं बोलता हूँ, मैंने एक छोटा सा सेटअप लगाया, मेरे पास ग्यारह बारह लोग एम्प्लॉयड हैं और बाहर से नहीं है, ये लोकल हैं। लोकल मेरे पास यहाँ पे जब उन्होंने स्टार्ट किया था तो मैंने उनको कोर्सेज़ करवाए, जिम से उन्होंने कोर्स किया। आज मेरे पास लोकल लेवल जो मेरे पास पहले एक नॉर्मल काम करने के लिए आया था, आज वो सर्टिफाइड ट्रेनर है और उसकी सैलरी भी एनहांस हुई है और वो चार लोगों को बोल भी सकता है कि हाँ भाई मैं मैं सर्टिफाइड ट्रेनर हूँ, अगर आप लोगों ने करना है तो आप वहाँ पे जाके कर सकते हैं।
आत्मनिर्भर की बात की जाती है तो आप कहते हैं आत्मनिर्भर असल में ये है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी। लोकल लेवल पे आप किसी को एलिवेट करते हो तो वो खुश होता है और वो चार लोगों को जाके बोलेगा भी। नेचुरली जब जो लड़का आज की डेट में मेरे पास है, एक लो लेवल पे किसी इंडस्ट्री पे काम कर रहा था, मेरे पास आया दो चार महीने, मेरे को लगा कि एनर्जेटिक है, इसको अगर करवाते हैं तो ये एक्सेल कर सकता है। आज की डेट में मेरे पास दो लड़कों को मैंने जिम से कोर्स करवा के आज वो मेरे पास सर्टिफाइड ट्रेनर है। लोकल होने के बाद जो उनको आप मानोगे नहीं, वो सात आठ साल से काम कर रहे थे एक लेवल पे, मगर आज वो बोल बोल सकते हैं चार आदमी को कि मैं सर्टिफाइड ट्रेनर हूँ। और मेरा तो एक प्लान है कि हो सकता है अगर ये कोरोना से हम लोग उभर के बाहर आते हैं तो उसको हम एडवांस कोर्स करवा सकते हैं।
आगे।
हाँ बिल्कुल, हाँ जी बिल्कुल।
दूसरा, अब आखिरी सवाल आपसे पूछेंगे कि आप क्या आग्रह करना चाहते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर से या एडमिनिस्ट्रेशन से, क्या ख़ास तौर पर क्योंकि ये एक छोटा सा नजराना जो है आपने पेश किया है और इसका आ, लोग आते भी हैं, उनको जगह मिलती है और बहुत सारी फैमिली जो है सिंपल पिकनिक स्पॉट्स के लिए भी आते हैं, तो आप क्या आ, जो है गुजारिश करना चाहते हैं?
सर, मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट तो ये है कि जो हमारे अनएक्सप्लोर एरिया हैं, छोटे छोटे एरिया हैं जो हमें बूस्ट दे सकते हैं, तो अगर उन एरिया को हम लोग डेवलप करते हैं छोटे छोटे इनिशिएटिव्स लेके, लोकल लेवल पे हम लोगों को इनिशिएट करके, लोकल बॉडीज़ को अगर उसमें इन्वॉल्व करके, तो डेफिनेटली हम लोग सोच समझ सकते हैं कि वो एरिया हमारे डेवलप होंगे और लोकल एम्प्लॉयमेंट वहाँ से जनरेट होगी।
जनरेट होगी। तो कहीं ना कहीं आत्मनिर्भर की बात जो मोदी जी ने कही थी वो कहीं ना कहीं झलक रहा है, लेकिन मेन चीज़ ये है कि क्या इन यंग एंटरप्रेन्योर्स को गवर्नमेंट का साथ मिल रहा है और कोविड में जो अभी नुकसान हुआ है टूरिज़्म को, उस नुकसान की भरपाई कौन करेगा? ये सब सवालात जो है ये गवर्नमेंट तक है। गवर्नमेंट इन सवालों का जवाब किस तरीके से देगी, हम आप, आप तक सिर्फ खबरें पहुंचा रहे हैं। आप जुड़ते रहें Straight Line के साथ।